तो सबसे पहले ये समझते हैं कि विवाह क्या है? क्यूं? क्यूं दो लोगों को जुडने की क्या जरूरत है? हम कैलिफोर्णिया में हैं और मैं गलती करने वाला था एक पुरुष और एक महिला को जुडने की जरूरत क्यूं है? मैं ये जोखिम नहीं उठा सकता जब आप आठ वर्ष के थे आठ जब आप आठ वर्ष के थे तब आप में ऐसी कोई जरूरत नहीं थी है न? आप अकेले ही खुश थे जो कोई भी होता था आप उनके साथ खेलते थे आप ठीक थे कुछ होने की जरूरत नहीं थी फिर आप 14, 15 के हुए शायद 12, 13, 14, 15 मैं आजकल के दौर के हिसाब से उम्र तै कर रहा था धीरे आपके हॉर्मोन आपके बुद्धी को हाईजैक करने लगे बुद्धी हाईजैक होने के बाद आपने जिसे भी देखा महिलाओं को सब कुछ एक तरीके से दिखने लगा पुरुषों को सब कुछ दूसरे तरीके से दिखने लगा आचानक पूरी दुनिया बदल गई हाँ? वही दुनिया पर अगर आप किसी व्यक्ति को देखते हैं तो आप उन्हें वैसे नहीं देख पाते जैसे वे हैं उसके साथ हर तरह के मतलब जुड़ गए बस थोड़ा सा इस पचास साथ किलो ग्राम के शरीर में क्या आप जानते हैं कि आपके अंदर इन शरारत करने वाले हॉर्मोन्स का वजन क्या है? हर दिन कुछ मिलिग्राम क्या आप समझे? ये कुछ मिलिग्राम केमिकल आपके जीवन को अस्त व्यस्त कर सकते हैं आपके जीवन के बोध को बिलकुल बदल सकते हैं है न? आप दुनिया के असली रूप को देख ही नहीं पाते आपकी पहचान आपके शरीर से इतनी जुड़ जाती है उस उम्र से पहले ऐसा नहीं था जब ये हॉमोन आपके खून में बहने लगे तब आपका एक पुरुष या एक महिला होना स्थापित हो गया तब ही शरीर महत्वपूर्ण हो गया है न? जब आप बच्चे थे, शरीर बस एक साधन था वो इतना महत्वपूर्ण नहीं था तो ऐसा होने के बाद आप अलग-अलग तरीकों से सोचने लगे और आप सोचते हैं कि आप कई चीजें कर रहे हैं पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि प्रकृती बस यही चाहती है कि आप किसी तरह से बच्चे पैदा करें चाहे आप एक गाना गाएं या आप नाचें या कुछ भी करें प्रकृती मां इंतजार कर रही है कि आप बच्चे कब पैदा करेंगे हम अपने ही रंग जोड़कर इसे कई पारंपरिक रूप देना चाहते हैं पर मूल रूप से यह बच्चे पैदा करने का तरीका है यह बहुत स्थूल और असभ्य लगता है पर प्रकृती कोई सभ्यता नहीं जानती सिर्फ समाज ही सभ्यता को जानते हैं है ना? तो लोगों में ऐसी जरूरत है आप सबसे पहले यह देखिए कि क्या आपके लिए यह बहुत जरूरी है या उतनी जरूरी नहीं है मैं कहूंगा कम से कम 25 से 30 प्रतिशत लोगों को उस दिशा में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि यह बस थोड़े समय की रूची है 30 से 40 प्रतिशत लोगों की रूची थोड़ी लंबी हो सकती है वे ऐसा करते हैं 10 साल, 12 साल तक उन्हें अच्छा लगता है फिर उन्हें ये एक बोज लगता है कुछ लोगों की जरूरत इतनी ज्यादा होती है उन्हें ये चाहिए 25-30 प्रतिशत लोगों को ज्यादा समय तक इसकी जरूरत होती है उन्हें ऐसी व्यवस्था में जरूर शामिल होना चाहिए सबसे बढ़कर आपको समझना होगा कि जैसे मन में यादे होती हैं वैसे ही शरीर में भी होती है इसे रोणानु बंद कहते हैं आपने ऐसा शब्द सुना है भारतिय लोग रोणानु बंद इसका मतलब है शरीर की यादें शरीर की अपनी यादें होती हैं अगर वो कुछ अनुभवों से गुजरता है तो वो याद रखता है और शरीर भविश्य में उन यादों के आधार पर प्रतिक्रियाएं देता है शारिरिक अंतरगता से हमेशा ज्यादा यादें पैदा होती हैं और अगर आप में कई यादें छप जाएं तो शरीर में एक भव्रम पैदा होता है आप जीवन में सब कुछ करने के बाद भी आनंदित होने का मतलब नहीं समझ पाएंगे आप सहज नहीं होंगे सिस्टम में सहजता नहीं होगी क्योंकि वहां मेमरी की एक जटिल छाप है और इससे शरीर इतना भ्रमित हो जाएगा कि जीवन में बहुत परिशानी होगी ये सब समझ कर हमने कुछ चीजें स्थापित की पर आज समाज में कुछ और ही हो रहा है आप शादी शुदा हैं? तो भारत में जब शादी होती थी तब वे मंगल सूत्र बांध दे थे मंगल सूत्र यानी एक पवित्र धागा अगर ये ठीक से किया जाए तो इस धागे को एक खास तरीके से बनाया जाता है शाद आपको याद होगा कि हर साल नया मंगल सूत्र पहनना होता है आपको पता है? अब नहीं पहना जाता क्योंकि अब सूने की चेन पहनी जाती है परंपरिक रूप से ये या तो एक तरीके से बना कच्चे सूत्र का धागा या कच्चे रेशम का धागा होता था क्योंकि ये एक विज्ञान है किसी की उर्जाओं को बदलने या इस्तमाल करने का एक तरीका है इस तांत्रिक तरीके में नाडियां शामिल है आप नाडि का मतलब जानते हैं हमने इसकी बात की है 72,000 नाडियां आपके सिस्टम से एक नाडि ली जाती है और एक नाडि आपके मंगेतर के सिस्टम से फिर धागा तयार करके बांद दिया जाता है अब जिस पल आपके शरीर जुडते हैं तब केवल शरीर नहीं मिलते तब दो लोगों की उर्जाएं भी जुड़ जाती है इसे तोड़ा नहीं जा सकता इसे तोड़ने के लिए आपको उन लोगों को भारी नुकसान पहुचाना होगा दो टुकड़े करने होंगे शादियां ऐसे कराई जाती थी बचपन में ही उनकी शादी हो जाती थी आठ, नौ, ग्यारा साल की उम्र में उनकी शादी हो जाती थी पर उन्हें ऐसे बांधा जाता था कि वे कभी दूसरों को देखने की जरूरत महसूस नहीं करते थे बिल्कुल भी नहीं ये आज के लोगों को भयंकर लग सकता है पर मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि उस थिरता की वजह से उन्हें शक्ती मिलती थी और वे अपने जीवन में जो चाहे कर पाते थे क्योंकि भावनाओं में असुरक्षा नहीं होती थी ये भारत में एक नई चीज है क्योंकि भावनाओं में असुरक्षा नहीं होती थी क्योंकि बहुत स्थिर बंधन होता है लोगों के मन में कभी ये विचार नहीं आता था कि क्या मेरा पती या मेरी पत्नी कुछ कर रहे होंगे ऐसा कभी नहीं होता था क्योंकि वे अंदर से ऐसे बंधे होते थे पर आज ये एक बेसर रस्म बन गई है आज भी कुछ शादियां जो मैंने करवाई हैं हमने लोगों को ऐसे जोड़ा है और उनमें जबरदस तालमेल है आप देख सकते हैं कि कैसे दो लोग एक बन कर जीते हैं और दो लोगों के एक बन जाने में कितनी शक्ती है इसमें जबरदस शक्ती है तो हमने सोचा कि दो पैर उतने स्थिर नहीं होते चार पैर हमेशा ज्यादा स्थिर होते हैं तो हमने दो दो पैर आपस में बान दिये दो पैर ज्यादा हमने साइकल छोड़ कर कार क्यों अपनाई, स्थिर्ता के लिए हाला कि वो ज्यादा जगा लेती है, ज्यादा महंगी और प्रदूशन कारी है पर हमने साइकल की जगा कार चुनी क्योंकि कार ज्यादा स्थिर है, उसे हमेशा संतुलित नहीं करना पड़ता शादी भी ऐसी ही है, वरना आपको हमेशा संतुलन बनाना और कुछ न कुछ खोजते रहना पड़ेगा आप हमेशा आसपास के लोगों के साथ अपने भावनात्मक रिष्टों की असुरक्षा महसूस करेंगे तब आप इस पर ध्यान नहीं दे पाएंगे कि आप जीवन में क्या कर सकते हैं